Sony Meals में आपका स्वागत है। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है aloosoyabean ki sabji. चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए यहाँ एक गिलास पानी को गर्म कर लिए हैं गुनगुना और उसमें डाल देंगे soyabean को और 10 मिनट के लिए इसे इसी तरह से छोड़ देंगे। अब इधर आलू भी उबल चुका है। अब मसाले भी तैयार करेंगे। एक चम्मच जीरा, दो सूखी लाल मिर्च, जटमंसी, इसे पत्थर के फूल भी बोलते हैं, एक इंच आदि और छः सात कली लहसुन की, थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट बना लेंगे। इधर इधर soyabean भी अच्छे से फूल चुका है और साइज़ भी थोड़े से बड़े हो चुके हैं। एक हाथ में लेके दिखा रही हूँ पानी निचोड़ कर, जो बहुत अच्छे से पानी भर चुका है। तो इसे दो से तीन बार अच्छे से धोने के बाद हाथों से सारे soyabean को निचोड़ लेंगे इसी तरह से, ताकि इसके अंदर जो ग्रेवी बनाए ताकि अच्छे से इसके अंदर जा सके। निचोड़िएगा ज़रूर soyabean को। इस तरह से निचोड़ देंगे तो सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनता है। इधर कढ़ाई भी गर्म होने के लिए रख दिए थे, जो गर्म हो चुका है तो अब इसमें सरसों तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो अब इसमें उबले हुए आलू को कट पीस कर लिए हैं छोटे छोटे टुकड़े में, तो उसे डाल देंगे। उबले हुए आलू को अपने हिसाब से काट लीजिएगा और फ्लेम को मीडियम करके इसे फ्राई कर लेंगे हल्का कलर चेंज होने तक। ध्यान रखना है कि जब आलू को उबाल कर और उसे गरम-गरम काटते हैं तो क्या है कि वे कढ़ाई में जाते ही टूटने लगता है, इसलिए हल्का ठंडा होने के बाद आप कढ़ाई में उसे डालें और उसी तेल में soyabean को डालकर और उसे भी फ्राई कर लेंगे। करीब एक से डेढ़ मिनट के लिए इसे फ्राई कर लेंगे और फ्राई हो जाने पर इसे निकाल लेंगे। अब इस जगह थोड़ा सा सरसों तेल डालेंगे और तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब तेज़पत्ता, जीरा, मेथी, सौंफ और सूखी लाल मिर्च जब चटक जाए तब उसमें हल्दी और कश्मीरी मिर्च डालकर और उसे चला लेंगे। उसके बाद इसमें पतले साइज़ के प्याज काटे हुए हैं, प्याज एक है और उसे डालकर चला लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे। अब जब हल्का फ्राई हो जाने के बाद अब इसमें जो मसाले पिसे हुए थे उसे डाल देंगे। मसाले को प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ी सी काली मिर्च डालेंगे, जो मसाले के साथ भी आप इसे पीस सकते हैं। इस जगह एक टमाटर का प्यूरी डालेंगे जो इसे पीस लिए थे और उसे चला लेंगे। अब इस जगह स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है मसाले के साथ। नमक डालने के बाद दो से तीन बार ढक लेना है और ढकते वक्त फ्लेम को हमेशा लो रखें। ढकने से क्या होता है कि कलर बहुत अच्छा आता है और प्याज भी बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है और बहुत अच्छा हो जाता है। और दो से तीन बार ढकने के बाद इसे खुले में भून लेंगे जो भुंजा चुका है। अब इस जगह आलू और soyabean को डाल देंगे और मसाले के साथ इसे मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा इसे भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आलू और soyabean भी फ्राई किए हुए हैं और मसाले भी भुने हुए हैं, तो इस जगह पानी डाल देंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है।
और इसे चलाकर ढक देंगे। और ढकते वक्त फ्लेम को मीडियम रखेंगे और फिर एक मिनट, दो मिनट के बाद इसे चला लेंगे और फिर इस जगह गरम मसाला डाल देंगे, फिर इसे चलाने के बाद ढक देंगे। आलू और soyabean की सब्ज़ी बन के तैयार हो चुका है तो अब इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे और इसे ढक देंगे और गैस को ऑफ़ कर देंगे। यह सब्ज़ी पूड़ी चपाती किसी के साथ भी खाएं, चावल के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।